तयार हूँ जानवरों के हसा हसा कर 로ड़ कोट कर देने वाले विडियो के लिए चलो तो फिर देखते हैं नमबर सत्रा आपने कभी ओटर को देखा है ये कुछ ऐसे देखने वाले भयंकर प्यारी किस्म के जानवर होते हैं जैसे इस वीडियो को देखो दोस्तों यहाँ यह ओटर जगलिंग कर रहा है लगता है कि ओटर भाई सरकस जॉइन करने का प्लान कर रहे है अच्छा ज़रा इन्हें खाते भी देखना एक बात बताओं ओटर भले ही कितने ही प्यारे क्यों न लगें पर मेरे भाई इन्हें पाल मत लेना इंडिया में पुलिस बहुत मारती है वाइड लाइफ एक्ट के तहत नमबर सुला ये लेलो पुदीना वाली चिलम याद है तो अब जरा इनके इस डाय हार्ट फैन को देखो मेरे भाई हस असके लोट पोट हो जाओगे साही है जिन्दगी चाहे जितना भी परेशान करे जब भी कुछ अच्छा ना हो तो जोर से चिला कर बोलना दोस्तों आपने जब भी देखे होंगे बड़े बड़े मगर मच देखे होंगे पर आप इस बेबी मगर मच को देखोगे ना तो सही कह रहा हूँ सारा धर भाग जाएगा था ना कितना प्यारा सा डर भाग गया ना नहीं भाग ना था जरा इसे बड़ा होने के बाद देखो भाई सहाब शेर जैसे गुर राते हैं ये मगर मच भी बापरे नमबर चौदा यार पांडा जितना मज़ेदार कोई जानवर नहीं होता इनकी हरकते दिन बना देती है ये वीडियो देखो यहां इस मदर पांडा का बच्चा उससे दूर कैर टेकर के पास खेल कुदरा था तो इसके बाद इसकी माने इसके साथ जो किया ना क्या सही इसे पकड़के खचोड़ते हुए लेके गई ना और एंड में दबोच के सुला लिया बिलकुल ऐसा इनसान करते हैं अच्छा अब दोस्तो जरा इस वीडियो को देखो यहां ये पांडा लोग स्टाफ के साथ कोपरेट नहीं कर रहे हैं इनको कुल में लाकर इन्हें सफाई नहीं करने देनी सारा कच्रा फैला करके रख दिया वापस से गर्मी आ रही है कितना जोर से मन होता है ना कि मस्त वाटर पार्क जाएं और लड़कियों को मेरा मतलब है पानी में जीब भर के मस्ती करें परन्तु प्यास तो सबको लगती है पानी में मस्ती करने का मन भी सबका होता है ये बात कितनी सच है इन भालियों की फैमिली से पूछो इन्होंने जॉन नाम के लॉंडे के पूल में कबज़ा कर लिया है आने वाले टाइम में ये भी कारों को चलाएंगे अच्छा जितने मज़ेदार ये पांडा होते हैं उतनी ही बड़ी चिलम ये रड पांडा भी रहते हैं जारा देखो यहां ये रैड पांडा अपने घर से बाहर निकलता है और जैसे ही अपने सामने बड़ा सा पत्तर देखता है इसकी फट जाती है अरे उस पत्थर को देखकर कौन सा ताव बता रहा है भाई तेरे उपर पड़ गया तो सारे ढकन खुल देगा और यहां इन लोगों की सपना के लिए लड़ाई हो रही है अच्छा तो फिर वाकल मेरे साथ क्यों थी अभी एक मुझना अच्छा फिर गोटे पेलाद का या नमबर दस दोस्तो आप बड़ी महनत से किसी चीज को हासिल करो और कोई उसे तुरत ले करके चला जाए तो कैसा लागेगा आया देखो चमपा हमारे जाल में कितना बड़ा मचली आया है किदर है? किदर है? बहुत बड़ियां बिल्ली मौसी बहुत बड़ियां पर तुम तो बस मचली ही चुरा पाई आजकल की लड़कियां तो दूसरी लड़कियों के बॉइफरेंड उड़ा ले जाती है नमबर नौ दोस्तो आदमी एक ऐसी जात है जो पहाड हो या पेड़ हर जगे अपने घर बना लेता है परन्तु ऐसा नहीं है कि हमी अजीवों गरीब जगाहों पर घर बनाते हैं जरह इस पक्षी को देखो इसने तो भैसे के सर पर अपना घुसला बना रखा है किसी दिन ये भैसा अगर किसी दूसरे भैसे से लड़ पड़ाना तो पंची भाई तुम बे मतलब पेले जाओगे याद रखना नमबर आट किसकी मजाल जो छेड़े दिलेर को भाई शेर अगर सो रहा है तो कौन पागल है जो उसे जग आएगा जानते हो कौन बहुत बड़ियां बेटे भाग गए पकड़ा जाते न तो ये लोग बिर्यानी बना देते तुमारी अच्छा कभी भी सूर के साथ लड़ाई मत करना क्योंकि तुम दोनों कीचड में गंदे होगे पर जो सूर है वो से बहुत एंजॉय करेगा ये फैक्ट बस पिक्स पर एप्लिकेबल नहीं होता अच्छा भेड चाल तो इंसान हो या भेड दोनों जगा काफी देखी जाती है कहते हैं कि अगर सबसे आगे चल रही भेड गलती से खाई में कूद जाए तो सारी भेडे भी बिना सोचे खाई में कूद जाती है पर इस सकार्पियो वाले भाई ने सोचा नहीं होगा कि ये भी एक भेड चाल का शिकार बन जाएगा इस बन्दे की हालत देखो बिटी बस हौर न बजाने से कुछ नहीं होने वाला अच्छा आप अगर यहां होते तो क्या करते? कॉमेंट्स में बताओ हर किसी की सिंदगी में एक ऐसा बखलोल दोस्त जरूर होता है जो बे मतलब ऐसी हरकते करता है जिनसे आपको डर लगता हो इस शेक को क्या पता था कि इसका दोस्त इसके साथ क्या करने वाला है? वल्ला हभी भी उट कहीं भी कभी भी कैरी भाई अगर फ्यूचर में किसी कुट्टे को पाल लेते हैं न तो जानते हो वो कुट्टा कैसा होगा? इसा ये कलियोक के डॉग भाई लोग तो गेमर भी बन चुके हैं कितने मज़े से गेम खेला जा रहा है ना कोई इनसान जब बहुत सीधा होता है तो लोग उसे गाए कहते हैं एक बारी फिर से सोच लो दुनिया वालो क्योंकि कई बारी गाए ढोर भी काफी जादा हराम ही निकल जाते हैं जैसे यहां ये लड़की इस बीमार गाए की मदद करने आती है ऐसे ही ये भाई इंस्टाग्राम पर बाइक स्टंट की वीडियो बना रहे थे तब ही वहां खड़े सांड भाई को लगा की महले में कोई नई च्छमिया आ गई है बस फिर क्या था रुक तेरे को बता दे नमबर तीन दोस्तों आपने इंसानों को या जानवरों को नहाते तो बहुत देख रखा होगा पर क्या मेरे भाई आपने किसी चुकरे को नहाते हुए देखा है ये तो बिल्कुल हमारी तरह मूँ गिस गिस कर नहा रहा है यार शायद आज अपनी गल्फ्रेंड से मिलेगा चूह भाई और यहां ये चूहा उदम करते हुए रंगे हातों पकड़ा चुका है इसका रियाक्शन देखना नमबर दो हाथियों के छोटे छोटे बच्चे मस्ती करते हुए कितने प्यारे लगते हैं न कसन से इने देखकर दिन बन जाता है अच्छा तु जड़ा इन छोटो मिया पर भी नज़र डालो इन भाई सहाब ने पानी को अपनी लाइफ में पहली बार देखा है मन करता है इसे गोदी लेलू फिर इसका वजन कितना होगा सोचके सारे अर्मान नाली में बह जाते हैं अच्छा दोस्तो ऐसा कहा जाता है ना कि बुरा करोगे तो बुरा ही मिलेगा कई बारी ऐसा तुरत हो जाता है जिसे हम इंस्टेंट कर्मा कहते हैं हमारे इस डॉक भाई के साथ भी इंस्टेंट कर्मा हुआ है ये चले थे शिकार करने पर हो गया कुछ और कैसा रहा एपिसोड मजा आया ना भाई ये लाइक जरूर कर देना और मैं भी चला चुकरे की तरह नहाने तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम